तो कल रात में बादाम और किताब का घोल पी अपनी यादाश और ज्यान को मजबूत करने के गंभीर कारे में लगा था तब ही गौतम का पोन आया और उसने मुझे जो बताया वो सुनकर मुझे अपनी आखों पर विश्वास नहीं हुआ कि वो सो कैसे सकती हूँ खैर फिर अगले ही पल यानी कल मैं पहली फुरसत में घर से निकला और यहां आ गया दुनिया के सबसे बड़े दुर्गा पंडाल को देखने जिसे प्रेम मंदर की तर्ज पर बनाया गया यह पूरी जानकारी कल हमें गौतम ने बताई थी इश्वर की इतनी सारी मूर्तियों को एक साथ देख ऐसा लग रहा था हमानों मैं स्वर्ग लोप में चल रहा हूँ इसे बनाने के लिए लोग यहां पिछले तीन महने से जीतोड महनत कर रहे हैं आप इसकी खुपसूरती के बारे में दो शब्द जरूर लिखिएगा अंकल मुझे भी इस काम में थोड़ा योगदान देना है ठीकर मेटा गेट से बाहर से ले आओ ये बढ़ता हूँ है थोड़ा मेरे नाल